मंडिप्या में स्री सावलय सेट विराजमान है जहाँ पर प्रती दिन हज्यारों श्रतालों दर्शन करने के लिए आते हैं स्री सावलय सेट सबकी मनोकामनाय पूर्ण करते हैं और जब लोगों की मनोकामनाय पूर्ण होती है तो लोग यहाँ पर सोने चांदी के चड़ावे प्रभु को अरपन करते हैं लेकिन कि आपको पता है कि स्री सावला सेट मंडिक्या में आये कहां से सावला सेट की मंडिक्या में इस्तापित मूर्थियों का इत्यास क्या है और क्यो श्री क्रेश्ण को यहाँ पर सी सावला सेट खा जाता है तो जानते हैं इस वीडियो में दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आये हो तो चैनल को सस्काब जरू किजेगा और साथ ने बेल नोटिफिकेशन को भी ओन कर दीजेगा जिससे की आगे आने वाले सभी इतियासिक वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँचेगी तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो पर चित्रोगर से 40 किलोमेटर की दूरी पर इस्ति थे जिससे मंडिपिया के नाम से जाना जाता है बगवान स्री सावले सेट के इतियास को लेकर कई प्रकार की किवंदितिया प्रचली थे आज उनमें से कुछ किवंदितिया आपके सामने पेस्ट करने जा रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं भगवान स्री सावले सेट का संब्द मीरा बाई से बता जाता है और यसा बता जाता है कि भगवान स्री सावले सेट मीरा बाई के वहीं गिर्दर गोपाल है जिनकी होँ पूजा किया करती थी मीरा बाई संथ महात्माओ की जमात में इन मूर्तियों के साथ ब्रहमन सिल रहती थी एसी ही एक दयाराम नामक संथ की जमात थी जिनके पास यहां मूर्तिया थी एक बार जब औरंगजेप की मुगल सेना मंदिरों को तोड रही थी मेवार राज में पौशने पर मुगल सेनिकों को इन मूर्तियों के बारे में पता लगा तब संथ दयाराम जी ने प्रभू प्रेणा से इन मूर्तियों को बांगूर भासोडा की चापर में एक वट वरक्ष की नीचे गड़ा खोद कर पत्रा दिया फिर समय बितने के साथ संथ दयाराम जी का देवलोग गमन हो गया कालांतर में सन 840 में मंदिपिया ग्राम निवासी बोलाराम गुजर नामा की एक ग्वाले को सपना आया कि बासोडा बांगूर की चापर में चाल मुर्तिया जमिन के नीचे दबी हुई है जब उसने वहाँ पर खुदाई की तो बोलाराम का सपना सही निकला और वहाँ पर एक जेसी चाल मनोवारी मुर्तिया निकली जो मूर्तिया देखने में काफी मनोवारी और काफी खूप शुरुत थी देखते ही देखते यह कबर सब तरब फेल गई और आस पास के लोग प्राकट इस्तल पर पहुंचने लगे फिर सर्व सम्मती से चार में से सबसे बड़ी मूर्ति को बासोला ग्राम ले जाया गया बासोला ग्राम में प्रसिद ग्रस संत पूजारी बगत रहते दे उनके निर्देशन में उदेपुन मेवार राज करिवार के बिंड़ट ठिकाने की ओर से स्री सावला सेट का मंदिर बनाया गया यहां मंदिर सबसे पुराना मंदिर है इसलिए यह मंदिर स्री सावला सेट का प्राचिन मंदिर के नाम से जाना जाता है मजली मूर्ती को वहीं खुदाई की जगह इस्तापित किया गया उसी प्राकट इस्तल कहा जाता है तबकि सब्सक्र छोटी मूर्ती बोलाराम गुच्च द्वारा मंडिप्या ग्राम ले जाई गई जिसे उन्होंने अपना गर के परिंडे में इस्तापित करके पुजा आरम क पर दी चोथी मूर्ती निकलते समय ही खंडित हो गई जिसे वापत उसी जगह पत्रा दिया गया काला इंतर में सभी जगह बव्य मंदिर बनते गए तिनों मंदिर की ख्याती दूर दूर तक फेली है आज भी लोग दूर दूर से यहाँ पर दर्शिन करने के लिए आते हैं स्री सावले सेट के बारे में यहाँ भी मायनेता है कि जब स्री सावले सेट नानी भाई का मायरा बढ़ने गए थे तो कि नानी भाई का भाई उस मायरे में उपस्तित नहीं हो पाया था तो नानी भाई के भाई के रूप में स्री सावले सेट वहाँ पर पहुँचे थे और प्रक्ष के नीचे पीन विशाल मूर्ट्या निकली यह मूर्ट्या श्रीक्रश्णी के मूर्ट्या थी जो आज परतमान मंदिरों में विराजमान है जिसा बताए जाता है कि उसके बाद उन मूर्ट्यों को सभी अलग-अलग जगहां पर इस्थापित किया गया और प्राकट इस्तल मंदिर जहां पर बनाए वहीं पर खुदाई हुई थी जो बास्तोड़ा ग्राम में इस्ति थे दोस्तों इस प्रकार यह तीनों मूर्ट्यों की कहानी थी और तीनों मूर्ट्यों का इतियास था आपको श्री सावले सेट की महिमा कैसे लेगी हमें कमेंट बॉक्स के अगले वीडियो में कुछ नहीं रोचक जानकारी के साथ तब तक के लिए जैसी सामिले से